राश्ट्रिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशद के केंद्रिये शेक्षिक प्रोध्योगी की संस्थान द्वाराप्रस्तु थेश्रिंखला भारत के बंदरगाह इस श्रिंखला में आज प्रस्तुत है कारेक्रम पारादीप बंदरगाह नटखट और चंचल सोनु के उत्सा और उत्सुकता की कोई सीमा नहीं है वो अपने चाचा कैप्टन अशोग के साथ जो मर्चंट नेवी में कप्तान है समुद्री यात्रा पर है उनका जहाज विशाखा पटनम तट होते हुए कॉलकाता की और बढ़ रहा है अब हम किधर जा रहे हैं चाचा जी बेटा सुनू अब हमारा जहाज उडीसा राज्ये के तट पर पहुचने वाला है जानते हो उडीसा को पहले उत्कल भी कहा जाता था उत्कल बोल के बताओ उत्कल तो उडीसा के तट पर गोपालपूर, चांदबाली और पारादीब बंदरगाहा है गोपालपूर कुछ वर्ष पहले उडीसा का मुख्य पोड था लेकिन पारादीब के बनने के बाद गोपालपूर का महत्पत कम हो गया और चांदबाली बंदरगाह वैतरणी नदी के मुहाने पर बना है कोलकाता और उडीसा के व्यापार में इसकी मुख्य भूमिका रहती थी ओ उडीसा, मैंने टीवी में जगनाजी की रत यात्रा देखी है चाचा जी, उस रत को तो हजारों लोग खीशते हैं हाँ, बेटा हाँ, फिर तो तुम ये भी जानते होगे, कि ये उत्सव उडीसा के पूरी नगर में मनाया जाता है पूरी में भगवान जगनाथ जी का बहुत बड़ा मंदिर है हाँ, और इस मंदिर में भगवान जगनाथ जी के दर्शन करने के लिए लाखों शद्धालू आतीता है और हाँ, पूरी का जो तट है वो बहुत सुंदर है हाँ, यहाँ पे समुदर के तट पर शाम तो देखने लाइक होती है फिर तो हमें पूरी भी देखना चाहिए हाँ, बिटा, अगर समय मिला तो हम पूरी भी जरूर देखेंगे अच्छा चाचा जी, मैंने पढ़ा था कि उडिसा के तट पर एक और नगर है, कटक हाँ, हाँ, सुनू, तुमने बिल्कुल ठीक कहा हाँ, मैं भी कैसा हूँ, एक दम भूल गया, देखो बिटा, कटक उडिसा के तट पर एक मुख्य नगर है, यहां का पोट पहले बहुत प्रसिद्ध था, कटक का पोट महानदी के मुहाने पर बना हुआ है, और महानदी उडिसा की सबसे बड़ी नदी है, यहां से इंडोन अनेशिया, मलेशिया और दक्षिनपूर्व एशिया के देशों को लोग जाते थे, विदेशों से व्यापार भी होता था, होता था, मतलब चाचा जी अब नहीं होता क्या, नहीं बेटा, अब पारादीब जबन गया है, चाचा जी, एक जहास दूर दिखाए दे रहा है, पारादीब पास है क्या, सोनु बेटा, हम पारादीब बंदरगाह पहुचने वाले हैं, अरे वा, यह एक आधुनिक बंदरगाहा है, अच्छा, इसकी प्रिष्ट भूमी, खनीचों और उद्योगों से भरपूर है, ओ, चाचा जी, वो देखिए, वो स्क्रेन से सामान ला पारादीब का पोर्ट कटक शहर के पास है, यह साठ के दशक में बना था, जानते हो, इसके जो डॉक्स हैं, वो बहुत गहरे हैं, ताके बड़े बड़े जहाज यहां आ जा सकें, और डॉक में पानी का स्तर बनाए रखने के लिए, महान अधी पर एक बराज बनाकर, ताल डांडा नहर द्वारा पत्तन में पानी लाया गया है, ताके यह पूरे साल खुला रहे, लगता है, पारादीब का पोर्ट बहुत सोच समझ कर बनाया गया है, हाँ बेटा, यह तो है, लेकिन पारादीब को बनाया क्यों, ऐसे तो और कई पोर्ट है, ऐसा है बेटा, आजा वहग जहाज आवज जा सकें, और दूसरी बात ये, कि पारादीब की प्रिष्ट भूमी में कोईला, लोह अयस्क, मैंगनीज, बॉकसाइट जैसे कई खनिज, उडीसा, जारखंड, छतीस गड़, और पश्चिम बंगाल के क्षेत्रों में बड़ी मात्रा में पाए जाते ह हाँ चाचा जी, ये सब तो मैंने भी पड़ा है, और… इंजन और कागज का उत्पादन होता है, और इनके व्यापार के लिए पारादीब जैसे बंदरगाह की जरूरत पड़ी, आई बात समझ में, हाँ चाचा जी, सुन करता बड़ा मज़ा आया, बैटा, इस बंदरगाह से लह अयस्क, विशेश रूप से जापान और पूरव यूरोप के देशों को भीजा जाता है, यहां से कोईले का भी र्यापार होता है, चलो बटा, जब तक सामान लाता जा रहा है, मैं तुम्हें बाहर गुमा लाता हूँ, आज़ा, आज़ा मेरे सामान, जल्ली जलिए न, हाँ चलो, आज़ा, आज़ा, सोनू और कैप्टन अशोक बंदरगह से बाहर निकल कर बीच पर आ गए है, समुद्र की रेट पर चलते हुए सोनू को बहुत मजा आ रहा है, चाचा जी, यह रेट कैसी है, पाओ अंदर ही दस्ते चले जा रहे है, संबल के चलना, अरे, परबल के, गिर्फट जाना, अच्छा आओ, मैं तुम्हें एक मज़ेदार द्रिष्य और देखा दो, यहां पे आओ, यहां पे आओ, यह देखो, चाचा जी, ये लोग तो रेट से मूर्तिया बना रहे हैं हाँ बेटा, उडिसा के तट चौड़े और रेती ले हैं इन तटों पर रेट से खेलना, मूर्तिया बनाना बहुत प्रसिद्ध है यहां तो आपस में मूर्ति निर्मान की प्रतियोगिताईं भी होती है और फिर सबसे अच्छे मूर्तिकार को पुरस्कार दिया जाता है चाचा जी, मैं भी मूर्ति बना कर देखूं अरे बना ले ना, बना ले ना, बाद में बना ले ना आगे चलें? क्या चाचा जी? अच्छा आओ न, नाराज क्यों हो रहे हो? तो वापस आओगे ना तो अपना आइना सामने रखना और अपने आपको देखके रेट से अपनी मूर्ती बनाएं फिर तो मैं पूरसकार भी जीतूंगा अब वो देखो बटा यांत्रिक नाव यांत्रिक नाव यह तो नन्ना मोहना जहाज लग रहा है यहां क्यों खड़ा है बेटा यहां से थाइलांड और इंडोनीशिया के लिए यांत्रिक नाव से यात्राएं की जाती हैं यह जो नाव है ना यह चलने के लिए तयार खड़ी पहले लोग पूर्वी एशिया के देशों में व्यापार के लिए यहां से आया जाया करते थे तो आपसी मेल जोल और व्यापार को मजबूत बनाने के लिए अब यह यात्राइं दुबारा शुरू की गई वा ना से इंडोनेशिया और थाइलांड की आत्रा एक मज़ेदार बात और बताओ तुमने रेडले कचुओं का नाम सुना है रेडले कचुओं यह कैसे कचुओं है चलो मैं तुम्हें बताता हूं देखो पारादीब बंदरगाह के तट के पास रेडले कचुओं अंडे दे होते हैं दुनिया भर में सिर्फ एक या दो जगह और हैं जहां यह कचुओं तटियरेत में अंडे देते हैं इसलिए इन्हें अनूठा माना जाता है ओलिव रेडले कचुओं के नाम से प्रसिद्ध हैं यह बताओ मैंने क्या नाम बताया ओलिव रेडले कचुओं पर ये उडिसा किसी और समय आना पड़ेगा हमें कैप्टन अशोक और सोनू कच्छों की बात करते करते वापिस बंदरगाह की ओर आते हैं सोनू अपनी अगली यात्रा के बारे में सोच कर बहुत खुश है पारादीप बंदरगाह अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम विशय परामर्ष अक्तर हुसैन विशय सहयोजन डॉक्टर माध्वी कुमार आलेक माध्वी मेनन कलाकार बाबला कोचर नीलम मलकानिया और रसग्य ध्वन्यंकन चंदन सिंग निर्मान सहयोग दाव दयाल चतु जडित होरू